Hello friend, welcome back to my new kitchen blog. कल मैंने गार्डन से बहुत सारे नींबू तोड़े हुए थे तो एक रेसिपी बनाई थी जो आपके साथ शेयर की हुई थी और काफ़ी सारे नींबू अभी भी बचे हुए हैं। तो आज ना मैं इसका नींबू का अचार बना लूँगी। और किचन की शुरुआत करने से पहले ना मैं किचन को सबसे पहले क्लीन करती हूँ और शुरुआत करेंगे आज चाय से। यदि सुबह सुबह चाय मिल जाती है ना तो एनर्जी आ जाती है, मज़ा आता है और मुझे तो चाय पीने की आदत है। आज अदरक नहीं था घर पर तो मैंने इलायची और दालचीनी की चाय बनाई, वो भी बहुत अच्छी लगती है। बस एक इलायची डाल देंगे और थोड़ा सा दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा भी इसमें डाल देंगे, उसका फ्लेवर बहुत बढ़िया लगता है। दालचीनी तो किसी ना किसी रूप में हमें यूज करना ही चाहिए, ये हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है, हार्ट के लिए तो रामबाण है। तो बस मैंने थोड़ी सी दालचीनी भी डाल दी है। जब तक चाय पक रही है ना, उसके बाद दूसरी तैयारी भी कर लेते हैं। तो मैंने ना दाल और चावल को फुलोने रख दिया है। ये अच्छे से फूल जाते हैं ना तो बढ़िया बनते हैं और जल्दी भी बन जाते हैं, खिले खिले बनते हैं। चाय बन के तैयार हो गई है और बस चाय पीने के बाद ना ऐसा लगता है कि काम जल्दी जल्दी और फटाफट करें, क्योंकि सुबह का काम करने में ना इतना समय लगता है और समय कम होता है। बच्चों का लंच बॉक्स बनाओ, हस्बैंड का ऑफिस का लंच बॉक्स बनाओ, कितनी जल्दी जल्दी काम करना पड़ते हैं ना, समय का पता ही नहीं चलता कि समय कैसे निकल जाता है। लेकिन मैं चाय ज़रूर पीती हूँ क्योंकि मुझे चाय पीने की आदत है। यदि मैं चाय नहीं पीती ना तो मेरे सिर में दर्द होने लगता है। चावल भी अच्छे से फूल गए हैं, इसको पकने रख देंगे कुकर में, थोड़ा सा नमक डाल देंगे। यदि आपको खिले खिले चावल चाहिए ना, अच्छे बढ़िया बिल्कुल खिले खिले, तो आप जब चावल बनाते हैं तो उसमें थोड़ा सा लगभग आधा चम्मच शुद्ध घी डाल दीजिए, इससे चावल बहुत बढ़िया खिले खिले बनेंगे। और कई लोग तो नींबू भी इसमें मिला देते हैं, उससे भी चावल खिले खिले बनते हैं। तो बस चावल मैंने बनने रख दिया है। जब तक चावल बन बन रहा है हमारा, तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। दो दिन पुराना ये दही रखा हुआ था, थोड़ा सा खट्टा हो गया था, तो ये दही कोई भी नहीं खा रहा था। तो मैंने सोचा चलो आज दही खट्टा हो गया है तो इसकी कढ़ी बनाते हैं। बेसन वाली कढ़ी बना के तैयार करेंगे। वैसे हमारे घर में मक्के के आटे की भी कढ़ी बनती है, वो भी बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो बेसन की कढ़ी बनाएंगे ना, तो आज जो कढ़ी बना के तैयार करेंगे ना, वो बिना पकौड़े की बनाएंगे। जैसे हम ढाबा में खाते हैं ना, समोसे में ऊपर से डालते हैं, समोसा हो या कचौड़ी, ऊपर से कढ़ी डाल के सर्व करते हैं ना, कितनी बढ़िया लगती है ना, बिल्कुल वही वाली कढ़ी। और इसके ऊपर पंजाबी तड़का लगाएंगे तो उसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। तो बस जल्दी जल्दी काम करना है ना, तो मथनी में ना फेंट के आप मिक्सी का जार लीजिए, उसमें दही और बेसन को डाल दीजिए। मैंने चार चम्मच दही लिया है और चार चम्मच बेसन लिया है, छोटी चम्मच से बेसन लेना है। और इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हल्दी का पाउडर आधा चम्मच, और बस इसको चला लेंगे। अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स हो जाएंगी, मेहनत कम लगेगी। तो मैं ना सुबह का काम जल्दी जल्दी करना पड़ता है ना, तो मिक्सी के जार में ही दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और बस इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी और डाल दिया है जार में, और अच्छे से मिक्स करके गंजी में डाल देंगे।
और बस इसके बाद इसमें मिला देंगे हम स्वाद अनुसार नमक, लगभग एक चम्मच नमक इसमें मिल जाएगा। मिक्स कर लेंगे अच्छे से इसको। कढ़ी तो मेरे घर में सभी लोग पसंद करते हैं और जो बेसन की और ये मट्ठा वाली जो कढ़ी बनती है ना, ये तो मेरे बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, चावल के साथ बहुत शौक से खाते हैं। तो मैंने सोचा चलो आज सब्ज़ी ना बना के कढ़ी ही बना लेते हैं, जल्दी से बन जाती है, समय भी नहीं लगता ज़्यादा बनाने में। तो बस कढ़ी को बनने में आठ से दस मिनट का समय लगेगा। और कढ़ी देखिए अब बन के तैयार हो गई है, अच्छे से पक गई है कढ़ी और खुशबू भी इसमें बहुत बढ़िया आ रही है। ये देखिए कितनी बढ़िया कढ़ी बन के तैयार हो गई है। इसके बाद तड़के की तैयारी भी हम कर लेते हैं। तो आज जो इसमें हम तड़का लगाएंगे ना, वो लगाएंगे बिल्कुल पंजाबी स्टाइल से, लहसुन और प्याज का, मीठी नीम और हींग का तड़का बहुत बढ़िया लगता है। पकौड़े वाली कढ़ी तो अक्सर हम खाते रहते हैं, आज इस तरीके से बना के खाएंगे ना तो उंगली चाट चाट के खाएंगे आप, आपको लगेगा ही नहीं कि बिना सब्जी के आप खाना खा रहे हैं। इतनी बढ़िया कढ़ी बना के तैयार करेंगे कि एक बार बनाने के बाद आप बार-बार इसको बनाने की इच्छा करेंगे। तो ये देखिए प्याज के छोटे-छोटे से पीस कर लिए हैं और मैंने मेथी नीम है जो उसके भी छोटे-छोटे से पीस कर लिए हैं। और दूसरी साइड फ्राई पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाला है, ज़्यादा नहीं डालना, एक से डेढ़ चम्मच ही डालेंगे। और इसमें डाल देंगे प्याज, मीठी नीम, लहसुन और ये थोड़ी सी मैंने खड़ी लाल मिर्च ली हुई है, देखने में अच्छी लगती है, ये तीखी नहीं होती, बस ऐसे ही डाल देंगे तो देखने में अच्छी लगेगी, लुक बढ़ जाएगा इसका। इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। जब ये थोड़े से अच्छे से भुन जाएंगी ना सारी चीज़ें, उसके बाद इसमें राई और जीरा और इसके बाद डाल देंगे थोड़ी सी, बिल्कुल थोड़ी सी हींग, ज़्यादा नहीं डालना है। और बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को, जब तक ये थोड़ी सी कलर चेंज नहीं हो जाता, इसका ब्राउन हो जाएंगी। तड़का बन के तैयार है और बहुत अच्छी खुशबू भी इसमें आ रही है। कढ़ी तो पहले से बन ही गई थी हमारी और तड़का भी इसमें हम मिला देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ढाबा स्टाइल कढ़ी बन के तैयार हो गई है बिना पकौड़े की। एक बार आप इस कढ़ी को बनाएंगे ना तो इसका स्वाद नहीं भूल पाएंगे, इतनी बढ़िया ये कढ़ी बनती है। तो जब भी आपको घर में सब्जी ना बनाना हो ना, कभी मूड ना हो, तो इस तरीके से कढ़ी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो बस आपका खाना बहुत अच्छा बन जाएगा और बच्चे भी बहुत शौक से और मांग मांग के खाएंगे। तो कढ़ी भी बन गई है, चावल भी हमारा बन के तैयार हो गया है। तो दूसरी साइड तैयारी कर लेते हैं रोटियां की। तो हमारे घर में ना पहली रोटी गाय को देते हैं, तो ये पहली रोटी जो बना के तैयार करेंगे इसको हम अलग से हमेशा निकाल के रख लेते हैं। गाय आती है तो उसको खिला के दे देते हैं। झटपट से यदि घर में खाना बनाना हो ना तो कढ़ी बना लीजिए। ये कढ़ी बाफले के साथ भी बहुत अच्छी लगती है।
तो और इसको बनाना बहुत ही आसान है। आठ से दस मिनट में ये कढ़ी बन के तैयार हो जाती है। जब भी जल्दी हो ना खाना बनाने की तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सारी चीज़ें बन गई हैं, थाली भी लगा के तैयार कर ली है मैंने, रोटियाँ रख ली हैं, कढ़ी है, चावल है, थोड़ा सा नमकीन भी रख लिया है, ग्रीन सलाद है और जो हमने कल नींबू की खट्टी मीठी से चटनी बना के तैयार की हुई थी ना, वो भी मैंने थाली में रख ली है। बहुत बढ़िया थी ये चटनी। तो ये देखिए फ्रेंड, छोटा सा मिनी cooking vlog बनाया हुआ है। यदि आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं ना तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, लेकिन यह मेरे लिए बहुत कीमती है। पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Okay, take care, bye bye.